Aajadi ka Amrit Mahotsav के अंतर्गत Beena Das का दूसरा भाग। Beena Das, the tigress of Bengal, freedom fighter of India, जिनको Agni Kanya के नाम से भी जानते हैं, इनका स्वतंत्रता के लिए अग्निकुंड में उतरने का 1926 से सफ़र शुरू हुआ, जब शरद चंद्र चट्टोपाध्याय का नोवेल पाथर धाबी मार्केट के अंदर आया। नोवेल पाथर धाबी एक हफ्ते के अंदर ही सारी कॉपियों को बेचने में सफल हो गया, क्योंकि इसके अंदर इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के बारे में लिखा हुआ था। अंग्रेजी सरकार ये नहीं चाहती थी कि भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के विषय में बहुत अधिक जानकारी हासिल करें, इसलिए उन्होंने उस पर रोक लगा दी। लेकिन किसी तरह से एक कॉपी Beena Das को मिल गई। Beena Das वैसे भी अपने महाविद्यालय की लाइब्रेरी में बैठ कर के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित नोवेल पढ़ा करती थी। नोवेल पढ़ा, एक बार नहीं कई बार पढ़ा और बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हो गई। इसी कारण अपनी पढ़ाई के ऊपर ध्यान नहीं दे पाई, क्योंकि रात और दिन इसी को पढ़ती रहती थी। अपने इंग्लिश के पेपर की तैयारी ठीक से नहीं कर पाई, लेकिन भाग्यवश ही कहेंगे कि इंग्लिश के पेपर में एक क्वेश्चन ऐसा आया जिसमें अपने पसंदीदा नोवेल के विषय में लिखना था। Beena Das को तो मौका मिल गया। उन्होंने इंग्लिश का अपना पेपर सर-, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय का नोवेल पाथर धाबी के ऊपर ही लिख करके ख़त्म कर दिया। Beena Das बहुत ज़्यादा मेरिटोरियस स्टूडेंट थी, उसके बावजूद भी उनके इंग्लिश के अंदर ज़ीरो नंबर आए, क्योंकि जो इंग्लिश की टीचर थी वे अंग्रेज टीचर थी और उसको मालूम था कि इस, इस नॉवल के ऊपर बैन लगा हुआ है। Beena Das ने बस Beena Das का फ्रीडम फाइटर सफ़र यहीं से शुरू हो गया। उन्होंने सोचा, मेरे देश के व्यक्ति ने पाथर धाबी नामक ये नोवेल लिखा है और उसके ऊपर अंग्रेज़ों ने बैन लगाया है। अंग्रेज़ों के बैन लगाने का इस पर क्या मतलब है, ये कहाँ का न्याय है, ये कहाँ का इंसाफ है। उन्होंने फिर लिखा, बड़े जोश में आकर के उन्होंने लिखा, मेरे देश के नाम, मेरे भारत के नाम मेरी पहली श्रद्धांजलि, मैंने अपने इंग्लिश के मार्क्स अपने देश के नाम कुर्बान कर दिए। फिर क्या था, ये शेरनी तो अब और भी ज़्यादा खूंखार शेरनी के रूप में आ गई। स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित जो भी रैली होती थी, स्ट्रगल होते थे, कैंप्स होते थे या आयोजन होते थे, उन सभी में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेती। 1928 में बंगाल वॉलेंटरी कॉर्प्स ज्वाइन किया, जिसको कि सुभाष चंद्र बोस चलाते थे, उन्होंने स्थापित किया था। सुभाष चंद्र बोस इनके पिता बेनी राघव दास के शिष्य थे। वहाँ पर इनकी मुलाकात सुहासिनी गांगुली से हुई। सुहासिनी गांगुली ने Beena Das से पूछा, आप अपने देश को आज़ाद कराने के लिए कहाँ तक जा सकती हैं? Beena Das ने कहा, मैं अपने देश को आज़ाद कराने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हूँ और यहाँ तक कि मैं अपनी जान भी कुर्बान कर सकती हूँ। यह उत्तर सुनकर के सुहासिनी गांगुली ने बंगाल रिवॉल्यूशनरी पार्टी में Beena Das को ज्वाइन करा लिया। ये पार्टी इतनी ज़्यादा सीक्रेट थी कि इसमें आपस में इसके जो सदस्य थे वो एक दूसरे का नाम नहीं जानते थे। 6 फरवरी 1932 की घटना में नौ साल की सज़ा हुई और जब उस सज़ा से रिहा होकर के बाहर आई तो यह क्रांति की ज्वाला को प्रज्वलित करने वाली वीरांगना और भी ज़्यादा प्रज्वलित होने लगी। स्वतंत्रता संग्राम इसने बंद नहीं किया, बल्कि गांधी जी के भारत छोड़ो आंदोलन के अंदर शामिल हो गई। जब इस आंदोलन का एक बार प्रोटेस्ट चल रहा था, तब एक अंग्रेज सैनिक ने Beena Das के एक सहयोगी को बंदूक मार करके घायल कर दिया। उससे ये बहुत ज़्यादा नाराज हुई और उन्होंने इस अंग्रेज को बहुत बुरी तरह से घायल कर दिया, जिसके कारण इनको फिर तीन साल के लिए बंद रहना पड़ा। बंगाल की क्रांतिकारी महिलाओं को जब Beena Das की स्टोरी के विषय में मालूम पड़ा तो वे भी बहुत जोश से और क्रांति से देश प्रेम के लिए उनके अंदर चिंगारी सुलगने लगी। उन्होंने भी आक्रामक रूप से अंग्रेज़ों के ऊपर हमले करने कर दिए और लगातार हमले चलते रहे, फिर लगातार हमले चलते रहे, जिसका परिणाम ये मिला कि 1947 में हमको स्वतंत्रता प्राप्त हो गई। लेकिन इस वीरांगना का, जिसको हम क्रांति की ज्वाला कह रहे हैं, जिसको हम अग्नि कन्या कह रहे हैं, उसका अंत बड़ा दुखद हुआ। इन्होंने पेंशन लेने को भी मना कर दी, जो स्वतंत्रता सेनानियों की होती है वो लेने को मना कर दिया, कैलकटा छोड़ दिया और ऋषिकेश में एक छोटे से आश्रम में आकर शिक्षिका के रूप में कार्य करने लगी। इनका, इनको 1960 के अंदर पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया। उस सब के बावजूद इसका अंत सड़क पर पड़ा हुआ मिला। इनकी बॉडी जो कि सड़ गल चुकी थी, जिसको भी पहचानने वाला नहीं था, इसलिए इनकी मृत्यु जिस दिन इनका शव मिला, यानी कि 26 दिसंबर 1986 को मान ली जाती है।
कोई।